आने और बेन की पाच चाला मैंगो को पहुचना है गोल्डन बनाना तक पहले उसे गुजरना होका चादूई पेर से फिर उसे पार करनी होगी शेप्स वाली दीवार और फिर गुजरना होका रेंबो रॉक से मैंगो को यहाँ एक खट्र करने होगे तीन फ्रूट्स वान, टू, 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 येेे अगला पढ़ाओ है शेप्स वाली दीवार इन्हें भरना है सही शेप्स में मैंगो को सही शेप ढूंड कर दीवार की खाली जगा को भरना है सरकल, यानि गोलाकर, पर ये यहाँ नहीं आपाएगा स्क्वेर, यानि चोकोर, ये भी यहाँ नहीं आपाएगा चलो, चलो मैंगो, दिमाग लगाओ हाँ, ये तो लग गया अगला पड़ाव है, रेन्बो रॉब रेन्बो में कलर भरने है मैंगो को रेन्बो में कलर्स भरने होंगे, वो भी सही ओडर में रेज यानि लाल ओरेंज यानि नारंगी येलो यानि पीला ग्रीन यानि हरा ब्लू यानि नीला इंडिगो यानि कहरा नेला वाइलेट यानि बैंगनी शाबाश मैंगो तुमने कमाल कर दिया चलो अपने इनाम वाला बनाना ले लो ये थोड़ी तुम हैनत करने पड़ेगी आज हमने सीखे नंबर्स वाट टू थ्री और शेप्स ट्राइंग्ल स्क्वेर सर्कल और सीखा रेंबू के कलर्स के बारे में ये क्या एक और ये सब हो क्या रहा है अरे नहीं हमारी सारे तोस जाल में भज गए क्या आप इनको निकालने में हमारी मदद करेंगे इसके लिए हमें धूरने होंगे वर्ड्स तो चलिए शुरुवात करते हैं स्पाइडर से स्पाइडर शुरु होता है एस से नहीं ये तो राइटर हो गया ये बिल्कुल सही पहचाना स्पाइडर स्पाइडर शुरु होता है एस से अप मॉन्स्टर को निकालती है मॉन्स्टर शुरु होता है एम से अरे नहीं ये तो डांसर है चलो फिर से कोशिश करें मॉंस्टर आपने ढूंड लिया M O N S T E R मॉंस्टर और अब हमें निकालना है वैंपायर को वैंपायर शुरू होता है वी से अरे ये ता अमपायर है ये बिल्कुल सही पहचाना वैंपायर V A M P I R E वैंपायर और आप धूंडेंगे विर्च अरे नहीं ये तो पिछ है ये सही पहचाना विर्च W I T C H विर्च आपने कर दिखाया आपने सब कजाल से निकाल दिया आज हमने सीखी बहुत से स्पेलिंग्स S P I D E R स्पाइडर M O N S T E R मॉंस्टर वी ए ए एम पी आई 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 ए फैंपायर W I T C H विच बहुत बढ़िया आपने सब सीख लिया बुढे मेच चानल्स का था एक खेट E I E I O ये उसके खेट में बहुत से नीले सेब ये तो ठीक नहीं है सेब होते है लाल ये बुढे मेच चानल्स का था एक खेट E I E I O ये उसके खेट में बहुत से नीले केले ये तो बिल्कुल ठीक नहीं है खेले होते हैं पीले बुढे मेच चॉनल्स का था एक खेट थे उसके खेट में बहुत से बैंगिनी संतरे एक मिनुट ये सही नहीं है संतरे होते हैं नारंगी बुढे मेच चॉनल्स का था एक खेट थे उसके खेट में बहुत से गुलाबी नाश पाती ये तो बिल्कुल ठीक नहीं है नाशपाती होते हैं हरे बुरह में टॉनल्स का था एक केट ए आ ए आ यो हे उसके केट में बहुत से सफेद ब्लूबेरीज ये तो बिल्कुल ठीक नहीं है ब्लूबेरीज होते हैं नीले तो आज हमने सीखे कलर्स तो आज हमने सीखा लान सेख के बारे में, नीले केले के बारे में, नारंगी संतने के बारे में, हरे नाश पाती और नीले ब्लू मेरीज के बारे में. ये! आपने कर दिखाया! अरे, ये तो कमीला है! और ये है उसकी हैट! हैट में लेटर्स होते हैं, ह, टी, ए. पर ये सही ओडर में नहीं है. सही ओडर है, ह, ए, टी, हैट. अर अब ये हैट जाएगी कमीला के सिर पर. अब अगली चीज क्या है? वांड. वांड में लेटर्स होते हैं, टी, ए, टब्ल्यू, एन. चलिए, अब इन लेटर्स को सही ओडर में लगाते हैं. डब्ल्यू, ए, एन, टी. वांड. और वांड जाएगी कमीला के हाथ में. अब क्या चीज आएगी? ब्रूम. वांड में लेटर्स होते हैं, ओ, आर, बी, ओ, एम. पर ये सही ओडर में नहीं है. सही ओडर है, बी, आर, ओ, ओ, एम. ब्रूम. ये है सही स्पेलिंग. और ब्रूम गया कमीला के पास. और कमीला उस पर बैट कर ओड़ चली. तेखो वो कितनी खुश है. आज हमने सीखी हैट की स्पेलिंग. ह, ए, टी. हैट. और हमने सीखी वांड की स्पेलिंग. डब्ल्यू, ए, ए, एन, डी. वांड. और हमने ब्रूम की भी स्पेलिंग सेखी. बी, आर, ओ, ओ, एम. ब्रूम. बहुत अच्छे. ब्रूम, वांड, हैट. तो, दोस्तों, आज हम क्या करने वाले हैं? लो, पूकी भी आ गया. अब तो और मज़ा आएगा. और ये तीन गोलों में किसके पैर है? ओ, समझ गई. पर क्या आप समझे? हमें पहचानना है फ्रैंकिन्स्टाइन का पैर. क्या पहला वाला पैर फ्रैंकिन्स्टाइन का है? अरे, नहीं. हमें तो तीसरा वाला लग रहा है. बेकुश सही, ये है इसका पैर. ठीक है न, पूकी? अब हमें क्या पहचानना है? ये तो हाथ लग रहे हैं. लेकिन फ्रैंकिन्स्टाइन का हाथ कौन सा है क्या पैचान सकते हैं ये वाला तो नहीं लग रहा ओ ये वाला भी नहीं लग रहा लगता है बीच वाला है बिल्कुल सही पैचाना यहीं है इसका हाथ है ना पूकी ओ अब हमें क्या पैचानना है अब हमें पैचानना है फ्रैंकिन्स्टाइन का सर क्या लगता है पहला वाला बिल्कुल सही ये है फ्रैंकिन्स्टाइन का सर हे आपने फ्रैंकिन्स्टाइन को फिर से जोर दिया और देखो पूकी भी कितना खुश है तो आज हमने सीखा शरीर के अंगों के बारे में हमने सीखा पैर के बारे में, हाथ के बारे में और सर के बारे में ये! एक, दो, तीन, चार अरे, ये कौन है? एक, वेंपायर अब कौन आएगा? दो, मॉमीज देखें अब कौन आता है? तीन, विच्चेज अब किस की बारी है? चार, मॉंस्टर्स पाँच, छे, साथ, आट देखती हैं अब क्या आएगा? पाँच, ड्रेगन्स अब कौन आने वाला है? छे, ब्रेट कैट्स और अब किस की बारी है? साथ, स्केलिटन्स इस पार कौन आएगा? आट, बैट्स नौ, दस देखें कौन आता है? नौ, स्पाइडर्स और अब किस की बारी है? ये है दस गोस्ट्स आज हमने सीखे नंबर्स एक, दो, तीन, चार पाँच, छे, साथ, आट, नौ, दस देखो, एक जाइलोफोन और एक छोटा सा मॉन्स्टर अरे, इसने तो इसे बना दिया वाइलिट, यानि बैंगनी थैंक्स, मिस्टर मॉन्स्टर ओ, एक स्पाइडर स्पाइडर है इंटिगो, यानि कहरा नीला अरे, ये तो एक आखवाला मॉन्स्टर है कितना फणी लग रहा है अरे, इसने इसे बना दिया ब्ल्यू, यानि नीला ओ-ओ, ये है ट्रैगन ट्रैगन के मूसनिकली फायर वो भी ग्रीम, यानि हरी अरे, एक ट्रैम्पुलिन अप्स, जरा देखो तो मॉन्स्टर ने इसे बना दिया येलो, यानि पीला ओ-ओ, ये तो लगता है नॉटी मॉन्स्टर अर इसने इसे बना दिया और रेज, यानि नारुंगी अब कौन आएगा? एक टीन आखो वाला मॉन्स्टर ओ-ओ, इसने तो इसे बना दिया रेज, यानि लाल बाई-बाई, मॉन्स्टर्स आज हमने सीखा रेन्बो के अलग-अलग कलर्स के बारे में तो उसमें कौन-कौन से कलर्स थे? रेज, औरेंज, यलो, ग्रीन, ब्लू, एंडिगो, और वाईलेट अरे आप तो सीख गए हाई, मैं हूँ एंडी क्या मेरे दोस्तर को ढूनने में आप मेरी मदद करेंगे? अरे, वो कौन है? मुझे उसकी आँखे दिखाई दी रही है और ब्लैक कोट भी ओ, ये तो ब्लैक है, एक वैंपायर हाई, ब्लैक वो कौन हो सकता है? एक बड़ी ग्रीन नोज और एक परपल कोट ये तो फ्रैंक है, एक मॉन्स्टर हाई, फ्रैंक हाई, कौन है? नुकीली ब्लैक नोज ब्राउन है ये तो बिल है, एक वैंपायर वुल्फ हाई, बिल वो कौन हो सकता है? उसकी आँखे देख रही है और एक हैट भी ओ, ये तो कमिला है, एक ग्रेच हाई, कमिला वो कौन है? इसकी तो बड़ी-बड़ी ब्लू आइस है और पिंक चीक्स भी ये तो थॉमस है, एक गोस्ट हाई, थॉमस मेरे दोस्तों को ढूनने में मदद के लिए शक्रिया आज हम मिले वैंपायर से मॉन्स्टर से वेरवुल्फ से विच्च से और एक गोस्ट से आपने कर दिखाया थैंक्यू दी एंड मॉन्स्टर मास्क्स हलो, हलो, क्या यहां कोई है वहां क्या लिखा है मेक, मॉन्स्टर, मास्क्स तब चलू बनाते हैं, मज़ा आएगा सर्कल, यानि गोल आकार इसमें भरा ग्रीन कलर, यानि हरा रंग अब हम इसमें यलू कलर से थोड़े से डॉट्स बनाएंगे और फिर बनाएंगे आखे अब बनाएंगे ब्लैक कलर से इसकी नाक अब बनाएंगे इसका मूँ और यहां चोट का निशान और आखिर में इसकी आखों को पूरा बना देंगे ट्राइंगल यानि त्रिकोर्ण इसमें भरा पर्पल कलर यानि बैंगनी रंग अब इसमें हम छोटे छोटे डॉट्स बनाएंगे और अब लगा देंगे इसकी आखे यह कितने फ़णी आखे है अब हमने बना दिया इसका मूँ दोस्तों इसमें मज़ा आ रहा है ना मैं अपना वाला बनाने के लिए बहुत एक्साइटिद हूँ रिक्टांगल यानि आयतकार अब इसमें यलो कलर भरेंगे यलो कलर यानि पीला रंग उपर बनाएंगे पहले बाल अब बनाएंगे इसका मूँ और यहां लगा दी इसके आखे और ये बन गया ये क्या हो रहा है तुम तीनों मॉंस्टर्स ने तो हमें डरा ही दिया था बाई बाई ये बहुत ही मज़ेदार था आज हमने सीखा शेप्स के बारे में सर्कल, रिक्टांगल और ट्रायांगल ये आपने कर दिखाया आओ ये पहिया घुमाए पता नहीं कौन सा करलर आएगा ग्रीन यानी हरा क्या आपको इसके चण में कुछ ग्रीन दिख रहा है? ग्रीन एपल से भरा हुआ बोल एक ग्रीन फोटो फ्रेम एक ग्रीन स्पैचुला क्या हमने सारी चीज़े ढूण ली? हाँ ढूण ली पता नहीं अब कौन सा कलर आएगा? पिंक यानी गुलाबी मेरे बाथरू में कौन सी चेज पिंक है? पिंक अक्टबस टिकर और ये पिंक रग ओ शैंपू की पिंक पॉटल हमने तेस पर ध्यान ही नहीं दिया मैंगो येल्लो यानी पीला तो बाहर क्या-क्या येल्लो है? येल्लो गिफ्ट बॉक्स येल्लो विंडो वाव! एक येल्लो स्टार ये! हमने सारी येल्लो चीज़े ढूंड ली चलो फिर से पहिया घुमाई रेड यानी लाल इस फॉरिस्ट में क्या-क्या रेड है? रेड एंट हिल्प यानी चीटियो का घर एक रेड फ्लावर रेड बटरफ्लाई रेड बटरफ्लाई अरे बें ब्लू यानी नीला मेरे रूम में क्या ब्लू है? व्यू टेदी बेर ब्लू लाम ब्लू गिटार ये! हमने सारी ब्लू चीज़े जोन ली आज हमने सीखा कलर्स के बारे में रेड ग्रीन पिंग ब्लू और येलो वा! आपने कर दिखाया! आज अब ने एनी और बेंट की पाच्छाला की चैनल में जो सीखा उसमें बहुत बजाया ऑल आपने का ये एनी जाद को प reimburse ब्लू अब्सक्वा सार करने की पाच्छ resist यू गिखाया